Hi guys, welcome back to my channel. तो आज मैं बात करूंगा quant infrastructure fund के बारे में, जो कि एक सेक्टोरियल फंड है और ये स्टार्ट हुआ था दो हज़ार तेरह से। ये एक साइक्लिकल बिजनेस वाला फंड है जो कि इंफ्रास्ट्रक्चर कंपनीज में अपना पैसा डालती है। तो ये पी एस यू सेक्टर्स में जो इंफ्रास्ट्रक्चर के कंपनीज है और प्राइ, प्राइवेट प्लेयर्स दोनों में ही अपना पैसा डालते हैं। तो आगे बढ़ने से पहले मैं अपना रिटर्न इस, इसका रिटर्न वाला चीज़ का बात करूंगा जिसको थंबनेल पढ़ के आप आप लोग आए हैं। तो आगे बढ़ने से पहले guys, if you like my video please do subscribe to my channel and like and share it with with your friends, because मैं डेली वीडियोस डालता हूँ। अगर आप लोगों को मेरा पोर्टफोलियो का वीडियोस मैं डालता हूँ डेली, और बीच बीच में कुछ कुछ जो जो फंड्स है उन सब का डिस्कशन भी करता हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। तो एस I P calculator का बात करूँ मैं यहाँ पर, तो मंथली इन्वेस्टमेंट मैंने डाल डाल दिया है कि टेन थाउजेंड रुपीज़ आप लोग मंथली इन्वेस्ट करेंगे। यहाँ पर रेट ऑफ एक्सपेक्टेड रिटर्न मैं ट्वेंटी परसेंट डाला हूँ, ये उल्टा सीधा नंबर नहीं है। मैं quant infrastructure का बात करूँ, आप देख सकते हैं कि thirteen percent close to fourteen percent एक महीने में दिया हुआ है, सिक्स महीने में फिफ्टी वन परसेंट। मैं ये सब नहीं ले रहा हूँ। वन ईयर में सेवेंटी थ्री परसेंट दिया हुआ है, जो कि रबिश नंबर्स है, ये तो कंटिन्यू नहीं कर पाएगा, लेकिन फिर भी एक साल से ये कर रहा है। तीन साल का बात करूँ फोर्टी सिक्स परसेंट दिया हुआ है, पांच ईयर का थर्टी एट परसेंट, और ऑल का देखिए ट्वेंटी से ऊपर दिया हुआ है। और ये स्टार्ट हुआ है टू थाउजेंड थर्टीन से, थर्टीन से लेके अभी तक ये ट्वेंटी परसेंट एनुअलाइज्ड रिटर्न्स दे आ रहा है। इसीलिए मैं पॉइंट जीरो नाइन परसेंट को डिस्काउंट करते हुए मैं बस ट्वेंटी परसेंट लिया हुआ हूँ। टाइम पीरियड अगर होल्ड करेंगे ये सब, क्योंकि इस ये सब वोलाटाइल फंड्स होता है, फिफ्टीन इयर्स तक मिनिमम होल्ड करेंगे इसको। तो इन्वेस्टमेंट अमाउंट हो गया था आप, आप लोगों का एटीन लाख रुपीस, और एस्टिमेटेड रिटर्न्स आप लोग देख सकते हैं लाजवाब नाइन्टी फाइव लाख रुपीस का एस्टिमेटेड रिटर्न्स है। टोटल वैल्यू आप लोगों के पास रहेगा एक करोड़ तेरह लाख से ज्यादा। तो दस हजार रुपया मंथली अगर आप लोग इन्वेस्ट करेंगे तो एक्सपेक्टेड रिटर्न अगर मैं ट्वेंटी परसेंट पकड़ूँ पंद्रह साल के लिए, एक करोड़ से ज्यादा आप लोगों का पैसा आ जाएगा। तो बहुत ही बेहतरीन फंड है इसका। मैं खुद भी इन्वेस्टेड कर रहा हूँ इसमें, मैं ऑलरेडी सिक्स एस I P कर रहा हूँ, मैं सिक्स थाउजेंड रुपीज़ का किया हूँ अभी तक, मैं इंक्रीज कर दूंगा इसमें। अभी तक तो देखिए मेरा twenty five percent return already आ चुका है। मैं ये स्टार्ट कर किया था दिसंबर ट्वेंटी थ्री से। आगे बात करूँ, एस I P का मिनिमम अमाउंट है वन थाउजेंड, और रेटिंग एज यूजुअल इसका क्वांट का रेटिंग देखिए पाँच फाइव स्टार का रेटिंग है, जो कि वैल्यू रिसर्च वाला कंपनी कंडक्ट करता है। और फंड साइज भी इसका सिक्सटीन सिक्स थर्टी सिक्स है, ये ये भी काफ़ी बढ़ रहा है मैं जब जब से मैं मॉनिटर करना स्टार्ट किया हूँ इसको। ठीक है, मंथली एस I P कर सकते हैं आप, आप लोग वन टाइम भी कर सकते हैं। यहाँ पर होल्डिंग्स का बात करोगे काफ़ी अच्छा होल्डिंग्स भी है इसका। रिलायंस क्वांट का मैं देखा हूँ, क्वांट ए एम सी का मैक्सिमम एक स्टेबल अपना अपना पोर्टफोलियो रखने के लिए ये लोग एक अच्छा ten nine to ten percent chunk of of the values of the A U M they put in the in the Reliance Industries, ताकि इन लोगों का पैसा यहाँ पर स्टेबल रहे। बाकी सब कंपनीज में ये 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 लोग पोर्टफोलियो में कुछ गैम्बल करते हैं बेसिकली। तो बाकी सबका देखते हैं, I R B है, एल आई सी है, जियो फाइनेंस है, अदानी पावर है, Swan energy, S G S J V N है। तो ये कुछ कुछ पब्लिक सेक्टर्स है, कुछ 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 प्राइवेट प्लेयर्स भी है। तो इक्विटी में है नाइन्टी फाइव, कैश में है टू पॉइंट फाइव, डेट में है one point nine, energy, mine, metals and mining, मतलब सारे उन उन इंफ्रास्ट्रक्चर, मतलब सा, बस इंफ्रास्ट्रक्चर मतलब कंस्ट्रक्शन का नहीं नहीं रहता है, सा, सारे में ही रहते रहते हैं। Metals, mining, energy, construction, financial में है, इंश्योरेंस में है, कैपिटल गुड्स में है। पी रेशियो का बात करो ट्वेंटी पॉइंट सेवन फाइव, जो कि अच्छा माना जाता है इंडस्ट्री स्टैंडर्ड्स में, ट्वेंटी के आसपास रहे तो। अल्फा भी इसका बहुत ही बेहतरीन है, टेन टेन से ज़्यादा रहता है अल्फा, तो का, काफ़ी अच्छा है, twelve point two two. Beta भी है वन जीरो पॉइंट सिक्स, मतलब सॉरी अल्फा वन से ज़्यादा ऊपर रहता है तो काफ़ी काफ़ी अच्छा रहता है। तो एक यहाँ पे देख सकते हैं बारह पॉइंट टू टू है, तो बहुत ही बेहतरीन अल्फा है इसका। और बीटा भी उतना खराब नहीं है, मतलब वन से नीचे अगर बीटा रहे तो अच्छा होता है। मिनिमम इन्वेस्टमेंट फाइव थाउजेंड और और एस I P के लिए वन थाउजेंड, ये वाला लमसम के लिए। और यहाँ पे देखिए कैटेगरी का जो रैंकिंग्स है वन वन और थ्री, पाँच साल में फर्स्ट आया है, तीन साल में ही फर्स्ट आया है, और लास्ट एक साल में ये थर्ड में आ रहा है, तो ये कंसिस्टेंट भी है, आप देख सकते हैं। और इसका एक्सपेंस रेशियो का बात करूँ जीरो पॉइंट सेवन सेवन, जो कि बेहतरीन है डायरेक्ट फंड के हिसाब से। और एग्जिट लो लोड आपका जीरो पॉइंट फाइव परसेंट लगेगा if you are redeeming within three months. और फंड मैनेजमेंट बात करूँ तो वसफ सहगल, अंकित पांडे और चंद्रमौली अल्लाह। तो guys this is one of the best funds that I have invested on. तो मैं अपना खुद का इन्वेस्टमेंट दिखा देता हूँ आप लोगों को। ये देखिए छः हज़ार रुपये इन्वेस्ट किया था, अभी तक तो मुझे फिफ्टीन हंड्रेड का रिटर्न मिल चुका है, ट्वेंटी फाइव परसेंट। मैं और भी इन्वेस्टमेंट करता रहूँगा इसमें। मेरा नेक्स्ट इन्वेस्टमेंट का डेट है नाइनटीन्थ ऑफ फेब्रुअरी, तो हाँ इसमें मैं कंटिन्यू करते रहूँगा। So guys I am ending this video right now. If you like my channel please do subscribe it. Thank you so much.